अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चने की दाल की बर्फ़ी बनाने की रेसिपी। यहाँ पर इस बर्फ़ी को मैंने बहुत आसान मेथड से बनाया है और ये बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनती है। बहुत अच्छी बर्फ़ी बनकर तैयार होती है। बहुत ही आसान मेथड भी है, बस थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है बट रिजल्ट्स आउटस्टैंडिंग है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं चने की दाल की बर्फ़ी। चने की दाल की बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो कप यानी कि 400 ग्राम ली हुई है चने की दाल। इसको मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। तो ये अब अच्छी तरह से भीगी हुई दाल है। तो अभी मैंने इसका सारा पानी निचोड़ लिया है। अब हम चलते हैं इसको पकाने के लिए। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये मैंने 250 ml का कप यूज़ करा है। इससे मैंने मेजर करके दो कप दाल ली हुई है, जो कि वेट में है 400 ग्राम। तो यहाँ पर हम एक पैन ले लेंगे और अपनी भीगी हुई दाल इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ में हम इसमें दो कप दूध डालेंगे। वेट में मेजर करेंगे तो ये 500 ml दूध है। दूध आप नॉर्मल कोई सा भी ले सकते हैं, कच्चा, पक्का, उबला हुआ, ठंडा, गर्म, जैसा भी दूध आपके पास अवेलेबल है उसका इस्तेमाल आप यहाँ पर कर सकते हैं। अब हम इसको चलाते हुए पकाएंगे जब तक इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल नहीं आ जाती है। तो यहाँ पर दूध में उबाल आने लगी है। अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और इसको ढक कर पकाना है। हम इसको सेमी ढकेंगे, यानी कि आधा ढकेंगे, पूरा नहीं ढकेंगे। पूरा ढक देंगे तो दूध उबल कर बाहर आ जाएगा। इस तरह से इसको ढकेंगे और धीमी आंच पर इसको कम से कम 20 मिनट के लिए पकाएंगे। लो फ्लेम पर मैंने इसको तकरीबन 20 मिनट के लिए पकाया है। बीच में एक दो बार ऊपर नीचे कर लीजिएगा इसको। और यहाँ पर हमारी दाल पक चुकी है, दूध भी ऑलमोस्ट सूख चुका है। अगर आपकी दाल में दूध नहीं सूखा है तो गैस की फ्लेम को हाई करके दूध को सुखा लीजिएगा। अब हम दाल को थोड़ा सा ठंडा करेंगे, फिर हमें इसको ग्राइंड करना है। दाल को ग्राइंड करने के लिए मैं यहाँ पर फ्रूट प्रोसेसर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो मिक्सी का जार भी यूज़ कर सकते हैं। और दाल को आप दरदरी साइड पर रखना चाहते हैं, यानी कि जो बर्फ़ी है उसको दरदरा रखना चाहते हैं, तो दाल को थोड़ा सा दरदरा पीसिएगा। और अगर बिल्कुल फ़ाइन चाहते हैं तो इसको फ़ाइन पीस लीजिएगा। तो यहाँ पर दाल पिस चुकी है और इसको पीसते टाइम मैंने बिल्कुल भी इसमें पानी या फिर दूध नहीं डाला था। और ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा दरदरी साइड पर रखा है, क्योंकि जो दरदरे चंक्स से आते हैं ना बर्फ़ी में, वो खाते टाइम बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप भी अगर चाहें तो इसको थोड़ा सा दरदरी साइड पर रख सकते हैं। तो चलिए अब इसको पकाना शुरू करते हैं। एक पैन में हम वन कप और वन बाय फोर कप घी ले लेंगे। आप चाहें तो डालडा घी ले सकते हैं या फिर देसी घी भी ले सकते हैं। देसी घी में बर्फ़ी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। घी के गर्म होने से पहले ही हमने जो दाल पीसी है इसमें डाल देनी है। घी को तेज़ गर्म करने के बाद हम दाल नहीं डालेंगे, पहले ही दाल डाल देंगे, वरना फिर जो दाल होती है कुछ जगहों से सख्त हो जाती है, कुछ जगहों पर मुलायम रह जाती है। तो बस घी को मेल्ट करिएगा और दाल इसमें डाल दीजिएगा। और अब घी के साथ दाल को अच्छी तरह से मिला देंगे। घी की क्वांटिटी अगर आप ग्राम्स में मेजर करेंगे तो 300 ग्राम मैंने घी लिया हुआ है। 400 ग्राम दाल है, 300 ग्राम घी है, यानी कि घी बस थोड़ा सा ही कम होता है दाल की क्वांटिटी से। अगर आप ज़्यादा कम घी का इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपकी जो बर्फ़ी है वो सूखी सूखी बनेगी, इसलिए घी की अच्छी खासी क्वांटिटी इसमें जाती है। अब हमें इसको लोअर मीडियम फ्लेम पर पकाना है जब तक घी और दाल एकदम अच्छे से आपस में मिक्स नहीं हो जाते हैं।
और अब शुरू होती है हमारी ज़ोर लगा के हईशा वाली मेहनत। जी, अब हमें इसको भूनना है और काफ़ी शिद्दत से, काफ़ी मेहनत से भूनना है। 30 से 35 मिनट के लिए इसको भूनेंगे लगातार चलाते हुए। जितनी अच्छी आपकी दाल भुनी होगी उतनी अच्छी आपकी बर्फ़ी बनेगी। ये बात तो आपको पहले की वीडियो में भी मैं बता चुकी हूँ और इस वीडियो में भी बता रही हूँ। तो परफेक्ट बर्फ़ी का जो फार्मूला है ना, वो यही है कि आपकी दाल बहुत अच्छी भुनी होनी चाहिए, बिल्कुल इतनी अच्छे से भुनी होनी चाहिए कि जो उसमें एक दाना सा नज़र आना चाहिए, दानेदार सी आपकी दाल हो जानी चाहिए, तभी जो आपकी बर्फ़ी बनती है वो परफेक्ट बनती है। तो चने की दाल को भूनने के लिए आप चाहें तो फैमिली के एक दो मेंबर्स की आप हेल्प ले सकते हैं। अगर आपका हाथ दुख गया है तो उनसे भुनवा लें, उनका दुख गया है तो आप भून लें, इस तरह से। तो अभी आप देख रहे हैं मैं इसको लोअर मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते भून रही हूँ। आप चाहें तो गैस की फ्लेम को मीडियम भी कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको हाथ और भी ज़्यादा जल्दी जल्दी चलाना होगा। जैसे जैसे दाल भुनती जाएगी ये घी अलग करती जाएगी, यानी कि दाल से घी अलग होने लगेगा। यही अच्छी दाल के भुने होने की पहचान है। जब दाल अच्छे से भुन जाती है तो ये घी को छोड़ना शुरू कर देती है। मैंने यहाँ पर दाल को भूनने के लिए अभी गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है और दाल ने हल्का हल्का सा घी सेपरेट करना शुरू कर दिया है। अभी हमें इसको और भूनना है जब तक दाल का कलर बदल नहीं जाता है, ये लाइट गोल्डन नहीं हो जाती है, तब तक हमें इसको भूनना है। तो यहाँ पर दाल को भूनते हुए तकरीबन 30 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए दाल में से जो घी है वो अलग होने लगा है। आप देख सकते हैं घी अलग से दिख रहा है। अभी हमें इसको और भूनना है। अभी जब आपको घी अलग होता हुआ दिखने लगे उसके बाद आप इसको 8 से 10 मिनट के लिए और भूनिएगा। एकदम सोंधी सी इसमें खुशबू आने लगेगी। जब ये अच्छे से भुन जाती है तो बहुत अच्छी खुशबू इसमें आने लगती है और ये अपना कलर भी बदल देती है। जब दाल अच्छी तरह से भुन जाएगी तो आपको ख़ुद पहचान में आने लगेगी, क्योंकि इसका पानी ऑलमोस्ट सूख चुका होगा और इस तरह से इसका जो कलर है आपको दिखने लगेगा। ये देखिए ये नीचे से अपना कलर बदलने लगेगी। अभी इसको हमें और भून लेना है और ये देखिए दाल में से जो है वो तेल यानी कि जो हमने घी डाला है वो अलग होने लगा है और काफ़ी अच्छा एकदम गोल्डन सा इसमें कलर भी आ गया है। और तकरीबन 35 मिनट हो गए मुझे इसको भूनते हुए। तो यहाँ पर दाल हमारी अब अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो ये देखिए इसका जो एक एक दाना है ये अलग सा होने लगा है। तो एकदम परफेक्टली हमारी दाल भुन चुकी है। इस टाइम हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और अब हमें इसमें ऐड करना है दूध। तो 1 कप मैं इसमें दूध शामिल कर रही हूँ। ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है, आप गर्म भी यूज़ कर सकते हैं, ठंडा भी यूज़ कर सकते हैं। और 2 कप डालेंगे इसमें शक्कर। 2 कप दाल ली थी मैंने तो 2 ही कप शक्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ। दोनों का वेट 400 ग्राम और 400 ग्राम है, यानी कि दाल भी 400 ग्राम है और शक्कर भी 400 ग्राम है। इसी के साथ मैं इसमें 200 ग्राम डाल रही हूँ खोया, यानी कि 1 कप मैं इसमें ग्रेट करा हुआ खोया भी डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है लेकिन इससे बर्फ़ी का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, तो मुमकिन हो तो आप भी ज़रूर ऐड करिएगा। खोया नहीं डालना चाहते हैं तो फिर milk powder आप डाल सकते हैं।
इसी पॉइंट पर इसमें एक टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर भी डाल लीजिएगा। मैं इस टाइम भूल गई थी इसमें डालना, मैंने बाद में शामिल करा जिसको मैं शूट नहीं कर पाई हूँ। तो एक टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर ज़रूर डालिएगा। अब इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे सात से आठ मिनट के लिए, जब तक इसकी एक परफेक्ट सी कंसिस्टेंसी नहीं हो जाती है, बर्फ़ी वाली कंसिस्टेंसी नहीं आ जाती है, तब तक हम इसको पकाएंगे।
अब मैं इसमें थोड़े
थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, तो बस मैं काजू और बादाम डाल रही हूँ। आप चाहें तो किशमिश और नारियल भी डाल सकते हैं और ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैंने अभी थोड़े से डाले हैं, बाकी मैं गार्निशिंग में यूज़ करूँगी। आप अपने टेस्ट और ज़रूरत के हिसाब से इसमें ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए एकदम इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है। अब आप इसको चाहें तो एक हलवे की तरह भी सर्व कर सकते हैं और आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी बना सकते हैं। तो हलवे की तरह सर्व करना है तो बस सिंपली बोल में निकालिए और सर्व कर लीजिए। और अगर बर्फ़ी बनानी है तो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से इसकी बर्फ़ी बनानी है। तो चलिए बर्फ़ी बना लेते हैं। तो बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने पहले से एक मोल्ड को घी से ग्रीस करके रखा हुआ है। आप कोई सा भी बर्तन ले लीजिए और उसको घी से अच्छी तरह से ग्रीस कर लीजिए और अपना तैयार करा हुआ चने की दाल का मिक्सचर इसमें ट्रांसफ़र कर दीजिए और इसको स्पैचुला की मदद से स्मूथ कर लीजिए। किसी भी चीज़ से आप इसको स्मूथ कर लीजिए। और इसके ऊपर अब हम गार्निश कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो ये ग्रेट करा हुआ नारियल मैं इसके ऊपर गार्निश कर रही हूँ, थोड़े से पिस्ते और बादाम भी मैं इसके ऊपर गार्निश करूँगी। तो आप गार्निशिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं, जितना अच्छा गार्निश करेंगे उतना ही अच्छा लुक आएगा आपकी बर्फ़ी का। और ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि अच्छी तरह से इसमें फिक्स हो जाएं। तो अभी इस गरम मिक्सचर में ही हमें मार्क्स बना लेने हैं, निशान बना लेने हैं, इसको कट कर लेना है। तो बर्फ़ी नुमा या स्क्वायर शेप में या रेक्टेंगुलर जैसा आप चाहें इसको काट सकते हैं। तो अभी मैं इसको एक घंटे के लिए नॉर्मल टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख दूंगी। जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा तब हम इसकी बर्फ़ियाँ काटेंगे। तो अब एक घंटा हो गया इसको सेट होते हुए, तो अब हमें इसकी बर्फ़ियाँ निकाल लेनी है। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी परफेक्ट हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। यहाँ पर इस बर्फ़ी को बनाने के लिए मैंने चाशनी का भी इस्तेमाल नहीं कर रहा है, बहुत सिंपल तरीके से बर्फ़ी बनाई है, फिर भी ये बर्फ़ी बहुत टेस्टी बनती है। और अगर आपको चाशनी वाली बर्फ़ी की रेसिपी चाहिए है तो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां जाकर आप देख सकते हैं कि चाशनी वाली चने की दाल की बर्फ़ी किस तरह से बनाई जाती है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रही हूँ, चेक कर लीजिएगा। तो आप भी चने की दाल की बर्फ़ी की ये आसान सी रेसिपी ट्राई करिए और मुझको अपनी फीडबैक दीजिए आपकी बर्फ़ी कैसी बनी। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, रूम टेम्परेचर पर आप इसको पाँच छः दिन के लिए रख सकते हैं और अगर फ्रिज में रख रहे हैं तो पंद्रह से बीस दिन के लिए रख सकते हैं। हाँ, चाशनी वाली जो बर्फ़ी होती है उसको और भी ज़्यादा टाइम के लिए रखा जा सकता है। यहाँ पर हम दूध यूज़ करते हैं इसलिए हम इसको बहुत ज़्यादा लंबा नहीं रख सकते। अंदर से भी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ कितना परफेक्ट है। बहुत परफेक्ट हमारी ये बर्फ़ी बनती है जब आप इसको मेरे बताए हुए मेथड से बनाएंगे।
उम्मीद करती हूँ चने की दाल की बर्फ़ी की ये आसान सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ज़रूर से ट्राई करिए और अपनी मुझको फीडबैक दीजिए। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।